हार्मनी टीवी देखने वाले सभी धर्शकों को वसुधा तिवारी का नमस्कार आज की कारिक्रम में हमारे साथ उपस्तित हैं रूपम शर्माजी रूपम शर्माजी जो की अपने आप में एक बहु आयामी व्यक्तित्व रखती है रूपम शर्माजी चाइल केर सुपर्वाइजर भी है उसके साथ साथ वो कम्यूनिटी सर्विससे से भी जुड़ी हुई है रूपम शर्माजी और क्या-क्या करती हैं आए हम जानते हैं उनहीं की जवानी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे कारिक्रम में तैंक यू असदा जी शुक्रिया हार्मिनी टीवी का जिन्होंने मुझे दर्शकों के साथ जुड़ने का मौखा दिया मैं चाइल केर सुपर्वाइजर हूँ इसके लावा मैं कमिशनर आफ ओध हूँ और इसके लावा मैं कम्यूनिटी सर्विस भी करती हूँ मैं मौटी कल्चरल कोलेशन है एक और जिसके साथ मैं अभी रिसेंटली एक प्रोजेक्ट किया है सीनियर्स की सोशल आइसोलेशन पे तो इसके लावा और भी और जिसके साथ मैं काम कर रही हूँ कम्यूनिटी सर्विस करना मुझे अच्छा लगता है बिकरस मैं सोचती हूँ कि यह मेरा एक तो पैशन है और दूसरा हम वी वांट तो गिव बाक, वी शुट गिव बाक तो दे कम्यूनिटी ने हमें इतना कुछ दिया है कि हमें अगर उसका कुछ हिस्सा, कुछ समय अगर हम वापस अपनी कम्यूनिटी को दे सकते हैं और Communities को किसी तरह help कर सकते हैं तो वो एक अलग थरां की Satisfaction देता है मुझे रूपम जी मैं आपसे जयना चाहूंगी कि आप यहां पर Community Services भी कर रही हैं और आप एक Women है तो आप क्या सोचती है Women.. What is the scope here for the Women's? कि Ladies यहां पर क्या कर सकती है Ladies का तो Canada में मैं सोचती हूँ कि जो चाहें वो कर सकती है Reason being, जब हम Canada में immigrate करते हैं हमें अपने आपको ऐसे नहीं सोचना चाहिए कि हम क्या थे या क्या लेकि आए हैं हम इतना experience लेकर आते हैं अपने country से हमें वो हमारी जो है वो asset है हमारा उस experience के साथ हमें नए सिरे से सोचना चाहिए कि हम जिन्दगी शुरू कर रहे हैं Just like a baby या कहें just like a clean slate कि हमारी जो है ये किताब बिल्कुल clean है हम इसके उपर जो चाहें लिख सकते हैं हम ABC से शुरू करें और जहां तक उसको ले जाना चाहें हम literature तक हम पूरा लिख सकते हैं उस किताब में तो ये open mindedness होना बहुत जरूरी है अगर हम open minded होके इस concept के साथ इस सोच के साथ आएंगे तो ladies जहां तक चाहें पहुंच सकती हैं इसमें कोई दोराए नहीं है कोई शक नहीं है जी बिल्कुल लेकिन यहां में आपसे एक चीज जाना चाहूंगी कि यहां पर हर व्यक्ति अलग-अलग age group में आता है कुछ as a student आते हैं कुछ अपने जिंदगी की शुरुआत में आते हैं और यदि हम आपकी बात करें तो आपको अभी आये यहां पर देर साल हुआ है आप जून में यहां मूव हुआ है तो आप क्या सोचती हैं कि यदि व्यक्ति वहां पर एक पोजिशन होल करता है अपनी कंट्री में back home और वो यहां आता है उस age में middle age जिसको हम कह सकते हैं तो उस age में कितना आसान है या कितना difficult है यहां settle down होना मेरे विचार में तो जिस मरजी एज में यहां पर आएं चाहे as a student आएं, चाहे middle age आएं चाहे as senior आएं सभी का जो सोच है वो मेरे को लगता है कि एक ही होनी चाहिए यही कि we are student जैसे आपने बड़ी अच्छी बात कही कि चाहे कोई student आता है चाहे कोई middle age में भी आए उसको भी यही सोच के आना चाहिए कि I am a student, student यह नहीं के पढ़ाई से student, student हर तरीके से, open minded होके to learn, to adapt, to grasp, वो चीज़ जो है वो अगर किसी में भी आती है, चाहे वो 60 year old आते हैं यहां पर, चाहे वो middle age में आएं, चाहे यह student आएं जितनी fast, क्योंकि हम देखते हैं जो students है, उनमें adaptability सबसे जादा होती है, तो अगर हम वही सोच रखके यहां आते हैं कि ठीक है, मैं तो वहां पर 12th की है, इंडिया में और मैं यहां पर मैंने अपना career बनाना है, या मैंने दुबारा से life शुरू करनी है I think वह उतनी जल्दी settle होगा उतनी जल्दी grow करेगा, उतनी जल्दी development होगी लेकिन कई बार क्या होता है कि हम चाहते हैं बहुत कुछ करना जैसे आपने एक बात बहुत अच्छी बोली मुझे बहुत अच्छी लगी कि adoptability होना चाहिए लेकिन उसके साथ साथ कुछ limitations होती है as a lady क्योंकि हम इंडिया से आये हैं हमारे family का set up वहाँ अलग है और हमारे यहाँ family priority पे रहती है इंडिया में हम अपने social stigmas भी साथ में लेके आये हैं दूसरी बात यह कि यदी जैसे आपके दो बच्चे हैं तो उनके साथ साथ आप अपने time को कैसे manage करेंगी क्योंकि यह problem यहाँ ladies के साथ आती हैं कि वह करना चाहती है मगर कही न कहीं वह stuck है अपने बच्चों के साथ किसी के बच्चे छोटे हैं तो उस चैलेंज को यहाँ किस तरीके से ladies accept करें इस बारे में आप क्या बुलना चाहेंगी सबसे पहले मैं अपने बारे में लेकर चलती हूं तो मेरे बच्चे बड़े हैं तो मैं सोचते हूं बहुत बड़ा में लखी हूं कि वह बहुत help करते हैं मेरी प्ले करती है एक लेडी के करियर में भी और फैमिली लाइफ में भी तो इस मामले में मैं अपने आपको बहुत लखी समझती हूं कि मेरे जो इनलाज हैं बहुत जादा सपोर्टिव हैं और मेरी सारी फैमिली बहुत सपोर्टिव है तो इस मामले में मैं बहुत लगी समझती हूँ अपने आपको, बट पार्ट फ्रम दैट मैंने यहां पे देखा है कि सिस्टम इतना अच्छा है कि अगर आपके छोटे बच्चे भी हैं, और जैसे कि मैं भी चाइल केर सुपरवाइजर हूँ, तो डेकियर्स में इटने अच्छे तरीके से डेवलपमेंट होती है बच्चों की, कि अगर हम उसक Copare करें बैक हुम में, जहां हम नैनी इस भी रख लेते हैं, आई टिंक बच्चों की डेक्यर में होती है, जिस तरीके से खयाल रखा जाता है वहांपे, बच्चों को every minute they learn new things तो वो चीज बहुत अच्छी है तो जो parents हैं वो carefree अपने बच्चों को छोड़ सकते हैं बिना किसी tension के, बिना किसी उसके problem के जबकि back home ये चीज थोड़ी सी दिक्कत है क्योंकि वहाँ पे अगर हम घर पे भी बच्चे रहते हैं under some supervision उनकी development वैसी नहीं हो पाती जैसी यहाँ पे हम सोच सकते हैं जी यह पाद आपने बिल्कुल सही कही, दूसरा एक सवाल मैं आप से जाना चाहूंगी कि जैसे मैंने कहा कि हम लोग अपने साथ कुछ social stigmas लेके आएं कुछ मानसिकता आती है साथ में सोच लेके आता है इंसान जहां से भी आता है और वहाँ पे लेडीज को लेके एक अलग तरीके की सोच है और कैनेडा का माहूल एक अलग तरीके का है यहाँ पे equality है true sense में equality है और दूसरा यहाँ पे job scenario भी है यहाँ पे काफी competitive है you have to prove in each and every level यहाँ ऐसा नहीं कि एक बार job लग गया तो आप safe हो गए आपको हर बार अपने आपको proof करना पड़ेगा तो उस चीज को ladies किस तरीके से ले पाती है जैसे आपने कहा कि आपके साथ family support है कई बार मैंने देखा है कि यहाँ पे जो लड़कियां family के साथ रहती है उनको support के बजाए कई बार उन्हें problem होती है क्योंकि वो उस मानसिक्ता से बहार नहीं आपाते बजर्ग और उनको काम करने में या late hours में काम करने में थोड़ी दिक्कत होती है तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगी जो family है वो सबसे बड़ा support system है और होना भी चाहिए तो अगर इस तरह कि किसी को दिक्कत आती है तो I think बैठ के बात कर लेनी चाहिए और discuss कर लेना चाहिए क्योंकि हमारी family में तो यही महाल है कि हम even अपने बच्चों को या family सब बैठते हैं एक दूसरे के साथ और अगर कोई problem भी आती है या कोई face कर रहा है तो चाहे वो suggestions लेते हैं एक दूसरे की तो even अगर कोई हमें चोटा बच्चा भी सजेशन दे रहा है और सबको लगता है unanimous कि इसकी बात सही है तो हम इसको implement करते हैं तो यह जो open mindedness से एक दूसरे के साथ share करने अपने ideas और views यह बहुत जरूरी है ना सिरफ family के लिए अगर family सही चल रही है तब ही बाहर हम सही तरीके से काम कर पाएंगे तो अगर family में communication सही है तो मेरे को लगता है कोई दिक्कत नहीं होगी parents समझते हैं अपने experience से कि हाँ यहाँ पे हमें help की जरूरत है हमारे बच्चों को वो जरूर help करेंगे extend तो मैंनी समझती कोई दिक्कत आनी चाहिए एक सवाल में और आपसे करना चाहूँगी कि जैसे आपने adaptability की बात की जब बाहर से कोई वक्ती आता है तो वो बहुत सारी चीज़ें adapt करता है उसे बहुत सारी चीज़ें सीखनी होती है और यहाँ पे बदलाव भी आते हैं lifestyle की भी बदलाव आते हैं तो as a women आप क्या सोचती है as a Indian women आप क्या सोचती है कि किस हद तक हमें adaptability रखनी चाहिए और किस हद तक हमें अपनी पहचान और अपने अस्तित्व को बनाए रखना चाहिए हाँ जी पिलकुल जो values हैं जो हैं हमारी roots हैं उनको तो खेर हमें कभी नहीं भूलना चाहिए क्योंकि उनी से ही हम आगे क्या कहते हैं यहां तक पहुंचे हैं but apart from that grow करना है चाहे हम बच्चों की भी बात करें उन्होंने एक नए set-up में अपने आपको adapt करना है तो उनको space देनी बड़ी जरूरी है हमें अपने बच्चों को space देनी चाहिए उनको grow करना है अपनी छतर चाय में कह लीजिए या अपनी नरीक्षन में तो हमें उनको guide भी करना है पर उनको grow भी करने देना है at the same time तो यह एक बहुत delicate balance है एक lady के लिए, एक mother के लिए but वो करना जरूरी है तो yeah, I think इसमें कोई दिक्कत नहीं है फिर इसके पाद रूपम जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारे साथ अपने विचार शेयर किये और मैं जाते जाते बस आप से यही पूचारा चाहूंगी कि आप हमारी Indian community को क्या message देना चाहती है जी मैं Indian community और बाकी सारी communities जो भी immigrants यहां आते हैं मैं सबको यही message देना चाहती हूं कि burn your boat burn your boat जो आप पीछे छोड़ाए जो आप थे जो भी experience वो था जो भी वो पीछे रह गया अपने आपको मौका दीजिए भगवार ने आपको God परमेश्वर ने आपको एक नया मौका दिया है जिन्दगी जीने का तो start it anew, a fresh अपने आपको अपने आपके साथ सबसे पहले समझाता कीजिए कि मैं यहां पर नया हूं और मैंने अपनी जिन्दगी नए सिरे से शुरू करनी है तो आप कुछ भी जाहे लिख सकते हैं उसमें आपकी plain किताब है कुछ भी जाहे बन सकते हैं जो भी आपका पीछे आप चाहे डॉक्टर थे, इंजिनियर थे यहां पर आके आपको दुबारा मौका मिलेगा अपने आपको time दीजिए यही मेरा message है जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका थांक्यू जी, थांक्यू सो मच थांक्यू हार्मनी टीवी का जिन्होंने मुझे मुझे मौका दिया अपने विचारश्रेय करने का थांक्यू सो मच